आज हम बनाएंगे methi thepla. यदि आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो methi thepla ले जाएंगे, चार से पाँच दिन तक ख़राब भी नहीं होते हैं। ये थेपले बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप अपने चैनल Cooking with Amrita को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। methi thepla बनाने के लिए मैंने एक बंच मेथी लिया था, जिसमें से सिर्फ पत्ते पत्ते तोड़ लिए हैं। इसकी सारी डंडियों को हटा दें। डंडियों को हम methi thepla में यूज़ नहीं करेंगे। मेथी के पत्तों को चार से पाँच पानी से अच्छे से धोएं और इसके बाद छन्ने पे रखकर एक घंटे के लिए साइड रख दें ताकि सारा एक्स्ट्रा वाटर निकल जाए। अब एक घंटे के बाद मेथी के पत्तों को फाइन चॉप कर लें। जितना महीन आप काट सकते हैं उतना महीन काट लें। मेथी के पत्तों को काट कर साइड रख लें। अब methi thepla के लिए हम डो बना लेते हैं। इसके लिए एक बाउल में डेढ़ कप गेहूं का आटा और एक चौथाई कप बेसन ले लें। मैंने मेज़रमेंट कप से किया है, आप किसी कटोरी ग्लास से भी कर सकते हैं। अब इसमें डेढ़ कप कटे हुए मेथी के पत्ते डाल दें, जिन्हें अभी हमने चॉप करके रखा था। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन मिर्च क्रश किया हुआ, एक चौथाई कप ताज़ी दही, एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच kasoori methi, एक चौथाई छोटी चम्मच हींग, एक छोटा चम्मच chilli flakes, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथ से क्रश करके डालें, इससे अजवाइन का फ्लेवर अच्छा आता है। अब इसमें मोयन के लिए दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल या ghee डाल दें। आप चाहें तो इसमें एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल भी डाल दें। अब सबको हाथ से अच्छे से मिक्स करें। हथेली से प्रेस करते हुए सभी सामग्री को आपस में अच्छे से मिक्स करें। अब मैंने एक चौथाई कप हल्के गर्म पानी को बाउल में डाल दिया। इसे हम डो बनाएंगे। थेपला का डो चपाती के डो से थोड़ा सॉफ्ट होगा। पानी को आटा में अच्छे से मिक्स करते हैं। यदि ज़रूरत हुई तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे। अभी डो बना नहीं है तो अब मैंने दो बड़ा चम्मच हल्का गर्म पानी और लिया। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और डो बनाते जाएंगे। थेपला का डो बनाने में टोटल पाँच बड़े चम्मच गर्म पानी का यूज हुआ है। अभी हम थेपला के आटा को दो तीन मिनट गूँथ लेते हैं।
अब एक बड़ा चम्मच तेल थेपला के डो के ऊपर चारों तरफ फैला देंगे ताकि थेपला का डो सूखे नहीं। अब थेपला के डो को ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये थोड़े सेट हो जाएं। आधे घंटे बाद थेपले के डो को दो तीन मिनट अच्छे से गूंथ लें और इसके बाद इसकी छोटी छोटी लोई तोड़ लें। इस डो से मैंने चौदह से पंद्रह थेपले बनाए हैं। सारे थेपले को हम पहले बेल लेंगे, इसको बाद में सेकेंगे। आप चाहें तो चपाती की तरह साथ साथ बेलते जाएं और सेकते जाएं। मैं पहले बेल के रख लेती हूँ, फिर सेकूँगी। तो सबसे पहले लोई में पलथन लगा लें और इसके बाद इसे चपाती की तरह बेल लें। थेपले को आप जितना पतला बेल सकते हैं उतना पतला बेलें, ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। बीच बीच में जब भी ज़रूरत हो आप पलथन इस पर छिड़कते जाएं और बेलते जाएं। थेपले जितने पतले बेलेंगे ये उतने अच्छे बनेंगे। इसी तरह से एक एक करके सारे थेपलों को बेल लें। अब गैस पे एक लोहे के तवा को गर्म करें। तवा के गर्म होने पर इस पर थेपला डालें। थेपला जब ऊपर से ड्राई हो जाए तब इसको पलट दें। थेपला को पलटने के बाद अब इस पर देसी घी लगाएं।
फिर थेपले को पलटकर दूसरी तरफ भी घी लगाएं और सेकें।
थेपले को हमें करारा होने तक नहीं सेकना है। थेपले में दोनों तरफ से घी लगाकर सेकें और निकाल लें। यदि आप इसे करारा करेंगे तो ये बाद में बहुत देर तक सॉफ्ट नहीं बने रहेंगे। थेपला सिक गया, इसको तवे से निकाल लें और तवे में दूसरा थेपला डाल दें। दूसरे थेपले के भी ऊपर से ड्राई होने पर इसको पलट लें। थेपले में दोनों तरफ से घी लगाकर सेक लें और इसी तरह से एक एक करके सारे थेपले सेक लें। ये थेपले बहुत सॉफ्ट बने हैं और ठंडे होने के बाद भी ये बिल्कुल सॉफ्ट रहते हैं। अभी मैं आपको इनको तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितने सॉफ्ट हैं। थेपलों को अपनी मनपसंद अचार या चटनी के साथ सर्व करें।